Good morning students. Student देखिए, यह BCA जो है फर्स्ट सेमेस्टर 2022 का पेपर है, जिसमें जो है आपको काफ़ी स्टूडेंट्स कह रहे थे कि सर पेपर को करा दीजिए, तो मैं आपको जो है आज के इस वीडियो लेक्चर में पूरा पेपर मैं डाल दे रहा हूँ, सॉल्व करके कंप्लीटली सलूशन दिया हूँ। आप इसको जो है वन बाय वन वीडियो को पॉज करके आप इसको प्रैक्टिस करिए। ओके स्टूडेंट्स, देखिए पहला क्वेश्चन है, write down the structure of a C program, how can we use function as the basic building blocks of the program, illustrate with an example. यह 15 मार्क का है। सेकंड क्वेश्चन है, explain with example the following in a C program, variables. इसके बाद data types, operator precedence, break and continue. तो इसके बारे में आपको बताना है जो है स्टूडेंट्स। तीसरा क्वेश्चन है, difference between the following with the help of examples, while and do while के बीच में के बारे में डिफरेंस बताना है। Algorithm and flow chart, if else and switch statements. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 है, what is pseudo code, where is it used, write flow chart and algorithm for finding the sum of n, n term of Fibonacci series of numbers. ये क्वेश्चन है। स्यूडो कोड क्या होता है इसके बारे में मैंने जो है डिटेल में बताया है। वीडियो लेंदी ना हो इसके लिए मैंने जो है अपने ओन वर्ड्स में जो है आंसर को जो है दे दिया है, जिससे कि बच्चे जो है आसानी से समझ सकें। इसके बाद स्टूडेंट्स अगला क्वेश्चन है, write a program in C for reversing digits of a number. एक नंबर लेना है, उसका रिवर्स आपको डिस्प्ले कराना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 है स्टूडेंट्स, Write a program in C for the computation of factorial value of a number by using the method of recursion. Recursion method से स्टूडेंट फैक्टोरियल का प्रोग्राम बनाना है। इसके बाद next question, question number 7, what is mean by function prototype, what information does it convey to a C compiler. यह क्वेश्चन नंबर सेवन ए है। Seven B, distinguish between function call and function body with an example function defined by you. तो function call and function body के बीच में स्टूडेंट्स डिफरेंस बताना है, अपने से कोई एग्जांपल लेकर। तो इसको मैंने जो है आगे डिफाइन किया है। Question number 8, define recursion, illustrate with illustrate it by calling a recursive function that compute the GCD of two integers m n. यह क्वेश्चन नंबर 8 है, रिकर्सन के बारे में बताना है और दो नंबर का ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर निकालना है। Question number 9, differentiate between call by value and call by reference, perfect number and prime number, get C H A R and put C H A R. Okay students, तो ये क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। तो जैसा कि आप एक बार फिर से देख लीजिए, वीडियो पॉज करके देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए लिखा, attempt any 5 questions, all questions carry equal marks, the answer to given question should not exceed 250 words. तो ओके स्टूडेंट, तो आपको क्या करना है, 5 क्वेश्चंस करने हैं और टोटल क्वेश्चंस 9 है। तो क्वेश्चन को एक बार आप देख लीजिए। इसके बाद जो है स्टूडेंट्स ये क्वेश्चंस आपके हैं। इसके बाद रिमेन्स क्वेश्चन यहाँ है स्टूडेंट्स। तो इसके बाद स्टूडेंट चलते हैं, आपको मैंने solve one by one question किया है, उसको जो है मैंने जो है आपको पूरा फुल सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ स्टूडेंट्स। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, फर्स्ट का स्टूडेंट देखिए मैंने आंसर आपको दिया है यहाँ राइट करके। मैंने जो है इसका सारे बच्चों की डिमांड थी तो मैंने जो है फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देखिए यह लिखा गया है कि काफ़ी बच्चे कहते हैं कि सर क्वेश्चन आएगा तो क्या लिखेंगे, तो यह फर्स्ट क्वेश्चन का स्टूडेंट्स सलूशन है, आंसर है। इसको आप जो है बार बार रिवाइज कर लीजिएगा कि ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आप क्या लिखेंगे। ओके स्टूडेंट्स, इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर यह वन है। इसके बाद इसका रिमेन्स पार्ट यहाँ है स्टूडेंट, इसको हमने जो है इसको लिखा हुआ है, इसको आप पढ़िए समझिए। उसमें फिर देखिए क्वेश्चन वन में ही पूछा है function as a as building blocks. Function जो है सी प्रोग्रामिंग का क्या होता है, बिल्डिंग ब्लॉक्स होता है। तो इसमें मैंने जो है लिखा है डिटेल्स में कैसे जो है फंक्शन किसी जो है प्रोग्राम का बिल्डिंग ब्लॉक्स है। तो इसके बाद स्टूडेंट्स अगला यहाँ पर देखिए मैंने एग्जाम्पल दिया है, एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया है और देखिए आउटपुट क्या आएगा इसको मैंने लिखा है, इसके बारे में बताया है कि this program only display message hello world, it use one function main that is for display message. Okay student, तो यह फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। इसके बाद इसको स्टूडेंट अच्छे से आप जो है रिवाइज करिए बार बार। ओके स्टूडेंट्स, तो इसको ध्यान से पढ़ेंगे तो आपका जो है नॉलेज भी हो जाएगा, कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। इसके बाद आते हैं student question number two. Okay students, यह क्वेश्चन नंबर देखिए टू का आंसर यहाँ मैंने दिया है। वेरिएबल्स क्या होते हैं, कैसे वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, वेरिएबल कैसे डिक्लेयर करते हैं। इसके बाद इसका सिंटैक्स लिखा है, एग्जाम्पल दिया है। इसके बाद आते हैं student data type. Data type क्या होता है, काफ़ी बच्चे हमेशा कंफ्यूज जाते हैं। तो the data type specify the size and type of information the variable will store. The basic type are int, float, double, char. तो ये सब बेसिक टाइप्स हैं स्टूडेंट्स, तो इसको आप लोग देख लीजिए। जैसा आप जानते हैं int for integer, float for real values के लिए, डबल बड़ी वैल्यू स्टोर करना है तो उसके लिए होता है, कैर जो है हमारे जो है कोई भी सिंबल्स एक सिंगल वैल्यू स्टोर करना है किसी वेरिएबल में तो हम कैरेक्टर का यूज कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू का C, operator precedence. Operator precedence भी आप स्टूडेंट इसको आप रिवाइज कर लीजिए।
इसके बाद वीडियो लेंदी होगा इसलिए मैंने जो है इसको राइट करके आंसर दिया है अपने वर्ड्स में। इसके बाद भी अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आप हमें जो है राइट करिए, उसको मैं अलग से बताऊंगा। ओके स्टूडेंट्स, तो यह क्वेश्चन नंबर टू का सी है आंसर, पेपर मिला लीजिएगा। इसके बाद टू का क्वेश्चन नंबर टू का डी, ब्रेक एंड कंटिन्यू क्या होता है। तो जैसा आप जानते हैं कि ब्रेक के थ्रू हम किसी लूप के बाहर आते हैं और कंटिन्यू के थ्रू हम जो है किसी स्टेटमेंट, किसी ब्लॉक आप स्टेट, किसी लूप के स्टेटमेंट को हम स्केप करना चाहते हैं तो कंटिन्यू का यूज करते हैं। तो मैंने इसको आंसर जो है अपने वर्ड्स में डिस्क्राइब किया है। इसके बाद आते हैं स्टूडेंट एग्जाम्पल, देखिए यहाँ पर लिखा गया है, ब्रेक का एग्जाम्पल यहाँ दिया गया है। इसके बाद स्टूडेंट कंटिन्यू स्टेटमेंट के बारे में बताया गया है। The continue statement skips some line of code inside the loop and contain sorry and continue with the next iteration. तो जब हम किसी कोई लूप के थ्रू प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं और हमें लगता है कि कुछ स्टेटमेंट को हम स्केप करना चाहते हैं, छोड़ना चाहते हैं, तो कंटिन्यू स्टेटमेंट का यूज कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ देखिए व्हाइल do while के बीच में अंतर बार बार पूछा जाता है एग्जाम्स में, तो इसको भी आप तैयार कर लीजिए स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर थ्री का ए डिफरेंशिएट करना है व्हाइल एंड do while के बीच में डिफरेंस। तो यहाँ पर स्टूडेंट इसके बारे में लिखा गया है, जो बच्चे जो है जिनका रेडी नहीं है उसको रेडी कर लें। ओके स्टूडेंट, थ्री का बी देखिए एल्गोरिथम क्या होता है स्टूडेंट। तो जैसा कि आप जानते हैं कि algorithm is a step by step procedure that define instruction that execute in the given order, it is language independent. Okay student, तो हमारा जो एल्गोरिथम होता है, हम प्रॉब्लम सॉल्व करने का स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता है और यह लैंग्वेज प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से डिपेंडेंट नहीं होता है या इंडिपेंडेंट होता है। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, इस डिस्क्राइब किया है। क्वेश्चन नंबर थ्री का बी आंसर जो है एल्गोरिथम। इसके बाद आते हैं student flow chart. Flow chart pictorial representation होता है, इसको आप यहाँ पर पढ़ करके आप अपना रेडी कर लीजिए स्टूडेंट्स। ओके, ए यहाँ flow chart are the pictorial representation of the algorithm, it uses certain symbols. Okay student, तो यहाँ पर रिवाइज कर रही है। अब question number three C if else के बारे में है। तो जैसा कि आप जानते हैं कंडीशनली हमें जो है कोई टास्क करने होते हैं तो हम if else का यूज कर सकते हैं। इफ को ट्रू ब्लॉक कहते हैं, एल्स को फॉल्स ब्लॉक। तो इसको आप कंप्लीट पढ़िए, नहीं वीडियो लेंदी हो जाएगा स्टूडेंट। स्विच स्टेटमेंट, It is used when there are multiple option and we want to select one option out of all, then we may be use switch case statement. Okay student, तो जहाँ पर मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं और किसी ऑप्शंस को हम जो है स्पेसिफिक मैचिंग के अकॉर्डिंग प्रोसेस करना चाहते हैं स्टूडेंट, तो स्विच केस का यूज कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, और आपको रिमाइंड करा दें स्विच केस के में जो हम पैरामीटर पास करेंगे वह आइदर इंटीजर का कांस्टेंट होगा या कैरेक्टर कांस्टेंट होगा, रियल वैल्यू को हम वहाँ प्रोवाइड नहीं कर सकते। ओके स्टूडेंट्स, आइए तो यहाँ हो गया स्विच केस के बारे में। इसके बाद यहाँ पर देखिए मैंने एग्जांपल लिया है I N T I, इस तरह से आप एग्जांपल दे देंगे स्टूडेंट्स तो अच्छा रहेगा। आइए question number four A pseudo code. देखिए स्टूडेंट स्यूडो कोड क्या होता है, तो जैसा कि हम जानते हैं स्टूडेंट जब हम कोई प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो उसका जो मेन लॉजिक होता है, जी, जो इम्प्लीमेंटेशन पार्ट होता है उसको हम जो है जब हम राइट करते हैं तो उसे हम बोलते हैं स्यूडो कोड। ओके स्टूडेंट्स, यह हमारा जो है प्रोग्रामिंग से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से इंडिपेंडेंट होता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एग्जाम्पल लिखा हुआ है स्टूडेंट, इसको पढ़िए बार बार, समझिए, इसके बाद में नहीं आता तो कमेंट करिए, राइट करिए। आगे क्वेश्चन नंबर फोर बी, देखिए student question number four B में क्या पूछा गया है कि फिबोनाची सीरीज निकालने का फ्लो चार्ट ड्रा, ड्रा करना है, फ्लो चार्ट। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट स्टार्ट के थ्रू हमने I N A B some variable लिया, इसके बाद इनकी वैल्यू को इनिशलाइज किया। जैसा कि हम जानते हैं फिबोनाची सीरीज में होता क्या है, प्रीसीडिंग टू टर्म का सम जो है नेक्स्ट टर्म आता है। ओके स्टूडेंट, तो इसको आप अच्छे से फ्लो चार्ट देख लीजिए स्टूडेंट, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है। फोर बी हो गया क्वेश्चन का आंसर। इसके बाद एल्गोरिथम क्या होता है स्टूडेंट, एल्गोरिथम जैसा कि आप जानते हैं ए सीरीज, इस जो हमने फिबोनाची सीरीज है इसका एल्गोरिथम देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है कि यह एल्गोरिथम जो है फिबोनाची सीरीज जो है कैसे बिहेव करता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने सीरीज लिखा है zero double zero comma one comma one two, इसमें आप एनी टू टर्म को ऐड करेंगे तो नेक्स्ट टर्म आएगा, इसलिए इसका मैथमेटिकली जो है देखिए लास्ट में लिखा गया है F N is equal to F N minus one plus F N minus two. तो इसको आप पूरा पढ़ेंगे, मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ, आप पूरा डिटेल पढ़ेंगे, बार बार पढ़ेंगे जब तक ये समझ में नहीं आ जाता। ओके स्टूडेंट्स, एल्गोरिथम का हो गया उसका। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव, एक नंबर लेना है, सी में एक प्रोग्राम बनाना है, जिसमें जो है हम कोई नंबर रीड करें और प्रोग्राम क्या करें, उसका रिवर्स ऑफ डिजिट डिस्प्ले करें। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर देखिए हमने एक नंबर लिया, एक वेरिएबल रिवर्स लिया, रिमाइंडर निकालने के लिए लिया, enter in an integer, integer number का हमें रिवर्स करना है। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट मैंने व्हाइल लूप लगाया, रिमाइंडर की वैल्यू एन मॉडुलो डिवीजन टेन में लाया, इसके बाद reverse assignment by reverse multiply ten plus rem n assignment by n divided by ten. इस तरह से स्टूडेंट काफ़ी बच्चे ये तो प्रोग्राम हम कराए हैं, लेकिन जो है यहाँ पर हम सोल्यूशन सारे बच्चों के लिए दे रहे हैं। कोई हमारे आ, इस को देखकर समझना चाहता है समझ सकता है। ओके स्टूडेंट, तो इस तरह से स्टूडेंट्स इसको आप जो है इस तरह से आप क्या करेंगे, किसी नंबर का रिवर्स आप प्रिंट कराएंगे। जैसे हमने नंबर लिया वन टू थ्री फोर, तो रिवर्स क्या आएगा फोर थ्री टू वन, यह प्रोग्राम प्रिंट कर देगा। ओके स्टूडेंट्स, इसके बाद question number six, factorial of a positive number. तो देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सिक्स में फैक्टोरियल निकालना है रिकर्सिव मेथड से। तो मैंने देखिए दोनों मेथड से इसको सॉल्व किया है, सिंपल मेथड से और रिकर्सिव मेथड से भी हमने सॉल्व किया है। तो देखिए यहाँ पर हमने स्टूडेंट यहाँ पर देखिए सेमी कॉलन छूट गया है, I N T N F. तो आप स्टूडेंट यहाँ पर क्या करेंगे, सेमी कॉलन लगा लेंगे यहाँ पर, या I N T N F के बाद सेमी कॉलन लगा लेंगे। आ, उसके बाद जो है एक फंक्शन डिक्लेयर किया गया है जिसमें इंटीजर टाइप की वैल्यू पास किया गया और इंट टाइप की फंक्शन यह वैल्यू रिटर्न करेगा। तो एक नंबर लिया स्टूडेंट पॉजिटिव, क्योंकि आप जानते हैं कि फंक्शन जो है फैक्टोरियल जो है ओनली पॉजिटिव इंटीजर्स का होता है। ओके स्टूडेंट्स, निगेटिव का फैक्टोरियल नहीं आता है। तो इसलिए हमने जो है प्रोग्राम में मेंशन कर दिया है कि factorial of a positive integer. तो देखिए स्टूडेंट यहाँ पर हमने जो है फंक्शन को I N T N F, यहाँ पर हमने दो इंटीजर वेरिएबल डिक्लेयर किया। इसके बाद देखिए सेमी कॉलन छूट गया है, इसको आप लगा लीजिएगा। इसके बाद स्टूडेंट एक फंक्शन डिक्लेयर किया, फंक्शन का रिटर्न टाइप इंट है, फंक्शन का नाम है फैक्ट। इसके बाद यह इंटीजर टाइप की वैल्यू रिसीव करेगा, तो राउंड ब्रैकेट में I N T लगाया गया, सेमी कॉलन। एक, इसके बाद एक नंबर लिया गया, enter a positive integer, scanner function से रीड किया स्टूडेंट। इसके बाद F assignment by fact number को इस फैक्टोरियल में पास, पास किया। इसके बाद हम एफ की वैल्यू को प्रिंट कराया। Factorial of percent D is percent D N comma double quotes के बाहर comma N comma F return zero. अब देखिए स्टूडेंट, हमने आउटसाइड फंक्शन को डिफाइन किया, जो हमने रेड ब्लॉक बनाया है यह जनरल मेथड से फंक्शन को डिफाइन किया गया, जिसमें I N T fact, I N T N, I N T F assignment one, I semicolon. इसके बाद एक लूप लगाया जिसकी वैल्यू जो है एन से लेकर के वन तक डिक्रीमेंट किया। F assignment by F multiply I. Okay students, तो यहाँ पर स्टूडेंट हमने जो है यह फंक्शन का कोड लिखा जनरल मेथड से। अब देखिए अगले पेज पर हम दे रहे हैं रिकर्सिव मेथड से। तो आप जो, आ, जो यह रेड ब्लॉक में हमने लिखा है कोड रिकर्सिव मेथड्स का, आ, कोड रहेगा, तो आप जो है उस कोड को हटा करके इस कोड को राइट करेंगे। देखिए रिकर्सिव मेथड से हम कैसे फैक्टोरियल निकालते हैं student. I N T fact round bracket में I N T N. देखिए स्टूडेंट यहाँ पर सेमी कोलन छूट गया है। I N T F की वैल्यू इस, I N T F यहाँ पर सेमी कोलन रहेगा स्टूडेंट यहाँ पर। ओके, तो इसके बाद स्टूडेंट if N की वैल्यू वन रहेगा तो रिटर्न यह फंक्शन रिटर्न वन करेगा, otherwise F assignment by N asterisk fact N minus one semicolon return F. Okay student, तो यहाँ पर देखिए I N T F के बाद सेमी कोलन आप लगा लेंगे। ओके, तो यह हमारा जो है रिकर्सिव मेथड से किसी फैक्टोरियल को फाइंड करेगा, किसी नंबर के फैक्टोरियल का फाइंड करेगा स्टूडेंट रिकर्सिव मेथड से। और यहाँ पर जो यह रेड कलर में फंक्शन डिफाइन किया है यह जनरल मेथड से फंक्शन के जो हम जनरल फंक्शन से हम क्या किए हैं इसको सॉल्व किया और यहाँ जो है रिकर्सिव मेथड का यूज किया गया। रिकर्सिव मेथड की स्टूडेंट पहचान क्या है, फंक्शन की बॉडी में वो फंक्शन, फंक्शन नेम अगेन आएगा, यह उसकी पहचान। जैसे इस स्टूडेंट इस फं-, जैसे कि यहाँ पर फंक-, फंक्शन का नाम फैक्ट है, तो देखिए इसकी बॉडी में फैक्ट अगेन आ रहा है। तो आप देख रहे हैं कि पेपर में जो है रिकर्सिव फंक्शन को ज़्यादा पूछा है, तो आप इसको आप अच्छे से समझ लीजिए, याद कर लीजिए, तैयार कर लीजिए। इसके बाद भी कोई प्रॉब्लम होती है तो हमें राइट करिए। Okay student, next question number seven A, देखिए फंक्शन प्रोटोटाइप क्या होता है।
Function prototype, तो जैसा कि आप जानते हैं, a function prototype is simply the declaration of a function that specifies function name, what type of value it receive and return. Function prototype क्या होता है स्टूडेंट? फंक्शन का, आ, फंक्शन को जब हम डिक्लेयर करते हैं तो उसका नाम, किस टाइप की वैल्यू लेगा और किस टाइप की वैल्यू देगा, इसको मिला करके हम उसको कहते हैं फंक्शन को फंक्शन प्रोटोटाइप। फंक्शन प्रोटोटाइप को हम फंक्शन डिक्लेरेशन भी कहते हैं। ओके स्टूडेंट, जैसे हम प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो वेरिएबल को डिक्लेयर करते हैं, उसी तरह से जब हम स्टूडेंट फंक्शन से प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो फंक्शन को हम डिक्लेयर करते हैं। ओके, तो यहाँ पर स्टूडेंट फंक्शन के, अ, प्रोटोटाइप हो गया। इसका देखिए syntax, return type, function name, list of, यहाँ पर देखिए list of argument type, semicolon. Function declaration में स्टूडेंट फंक्शन के रिटर्न टाइप होता है, फंक्शन का नाम होता है, लिस्ट ऑफ आर्गुमेंट टाइप होता है, लेकिन फंक्शन की बॉडी नहीं होती, फंक्शन इनकम्प्लीट होता है। फंक्शन प्रोटोटाइप यह बताता है कि यह फंक्शन इसी जब हम बनाएँगे तो इसी तरह का फंक्शन का रिटर्न टाइप होगा, इसी टाइप की वैल्यू लेगा और यही, यही नाम होगा। Okay student, question number seven A हो गया। अब इसके बाद आते हैं student question number seven B. आप हम पूरा डिटेल लिखे हैं, आप इसको जो है लाइन छोड़ना नहीं है, आपको सब पढ़ना है। ओके स्टूडेंट, आइए student question number seven B, function call क्या होता है? जैसा कि आप जानते हैं कि जब हम कोई पहले से बने, बने हुए प्रो-, अ, फंक्शन को जब हम यूज करना चाहते हैं तो कॉल करते हैं, जब यूज नहीं करना है तो कॉल नहीं करते। तो कॉल करते हैं तो उसके लिए कुछ, अ, सिंटैक्स होता है, तो वह सिंटैक्स है स्टूडेंट फंक्शन नेम, उसके बाद list of argument semicolon. जैसे हमने एक मान लीजिए हमने तो कोई फंक्शन बनाया जिनका नाम सम है और उसमें दो, दो इंटीजर वैल्यू को सम करना है, तो हम कैसे देंगे स्टूडेंट? सम राउंड ब्रैकेट में आर्गुमेंट की लिस्ट, पहली वैल्यू मान लीजिए टेन है तो टेन कामा ट्वेंटी, ये तो कांस्टेंट फॉर्म में हो गया। अगर वेरिएबल फॉर्म में होगा तो उसको हम देंगे सम राउंड ब्रैकेट में A comma B round bracket close semicolon. यह क्वेश्चन नंबर सेवन बी का हो गया। आगे स्टूडेंट अब देखिए क्वेश्चन सेवन बी में जो है फंक्शन बॉडी के बारे में भी पूछा है। तो फंक्शन बॉडी, फंक्शन को जब हम डिफाइन करते हैं तो उसको फंक्शन बॉडी कहते हैं, जब हम फंक्शन का कंप्लीट कोड लिखते हैं। ओके स्टूडेंट, तो देखिए यहाँ पर देखिए रिटर्न टाइप आ गया, फंक्शन नेम, पैरामीटर लिस्ट आ गया। उसके बाद starting curly brace, statement one, statement two, return value oblique expression semicolon.
तो यहाँ पर स्टूडेंट फंक्शन बॉडी के बारे में है, इसको आप पूरा छोड़ना नहीं है, पूरा पढ़ लेना है। इसके बाद आते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन एट। देखिए रिकर्सन से काफ़ी प्रॉब्लम पूछा है एग्जामिनर। तो देखिए होता क्या है रिकर्सन, इसको मैंने डिटेल में लिखा है। In C programming when we write a program and run it, firstly main function is called by operating system, then our program get start running from main. तो जब हम कोई स्टूडेंट सी में प्रोग्राम लिखते हैं तो हम जब प्रोग्राम को राइट करते हैं, कंपाइल कराते हैं, सेव करते हैं, तो होता क्या है, हमारा प्रोग्राम ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा कॉल किया जाता है। इसलिए हमारे प्रोग्राम का जो रनिंग कहाँ से स्टार्ट होता है, मेन से होता है। When we write our own functions are called previously defined function, these functions called by main. जब हम अपना कोई फंक्शन पहले से मेरा बनाया हुआ है या कोई रेडीमेड लाइब्रेरी फंक्शन को भी हम जब यूज करते हैं तो होता क्या है, उस फंक्शन को मेन के द्वारा कॉल किया जाता है। ओके स्टूडेंट, इसीलिए जो है किसी भी आ, जब हम फंक्शन को यूज करते हैं तो मेन में जो है उसको कॉलिंग स्टेटमेंट राइट करते हैं। Here we observe that one function called another function and so on. तो यहाँ पर हम देख रहे हैं स्टूडेंट, एक फंक्शन दूसरे फंक्शन को कॉल कर रहा है, दूसरा तीसरे को कॉल कर रहा है and so on. In recursion, अब देखिए ये तो हमने जनरल आइडिया बताया कि हमारा सी प्रोग्रामिंग में फंक्शन कौन फंक्शन किसके द्वारा कॉल किया जाता है। ओके स्टूडेंट, अब देखिए रिकर्सन केस में क्या होता है। In recursion a function called by itself again and again till the satisfied condition. तो यहाँ पर स्टूडेंट रिकर्सन केस में क्या होता है, फंक्शन अपने को ही कॉल करता है। इसके पहले हम देख रहे थे कि एक फंक्शन दूसरे को कॉल करता है, लेकिन यहाँ पर जो फंक्शन है वह दूसरे को नहीं कॉल करता, स्वयं को ही कॉल करता है। ऐसे फंक्शन को हम रिकर्सिव फंक्शन कहते हैं। इसकी पहचान क्या है, ऐसा फंक्शन जहाँ पर डिफाइन किया जाएगा फंक्शन का नाम और उसकी बॉडी में वह फंक्शन नेम अगेन एग्जिस्ट करेगा, अगेन रहेगा। तो आइए स्टूडेंट, इसमें एक क्वेश्चन पूछा गया है कि GCD greatest common divisor of two integers, दो ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर्स का दो नंबर का हमें निकालना है greatest common divisor. Greatest common divisor का स्टूडेंट दूसरा नाम है S C F, highest common factors. तो यहाँ पर स्टूडेंट हम जो है दो integer variable M N declare किया। इसके बाद हमने जो है एक वेरिएबल बनाया इंटीजर जिसका नाम ही रख दिया एस सी एफ सेमी कोलन, और एक फंक्शन डिक्लेयर किया जिनका रिटर्न टाइप इंट है, फंक्शन का नाम है जी सी डी। इसमें दो आर्गुमेंट इंटीजर टाइप के हम पास कर रहे हैं, इसलिए int int comma semicolon. Enter two integers, दो इंटीजर्स को स्टूडेंट हमने जो है रीड किया इस काइंड ऑफ मेथड से। तो percent D percent D double quotes के अंदर, उसके बाद comma address of M comma address of N semicolon. S C F equal to S C F assignment by G C D round bracket में एम एन आर्गुमेंट पास किया। इसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट प्रिंट मेथड से जी सी डी की वैल्यू को हमने एस सी एफ में जो रिसीव कर रहे हैं उसको प्रिंट कराया। उसके बाद मेन को स्टूडेंट क्लोज किया। ओके स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए इसका कोड है जीसीडी का, यहाँ से आप देखें। इसके बाद यहाँ कोड आ गया। इसके बाद देखिए स्टूडेंट, जैसा आप जानते हैं कि किसी भी फंक्शन को हम आउटसाइड मेन डिफाइन करते हैं, इसलिए यहाँ पर देखिए मेन को, मेन के बाद मेन को क्लोज किया। उसके बाद I N T G C D I N T M comma I N T N. G C D function को स्टूडेंट हमने जो है डिफाइन किया। अब देखिए यहाँ पर हमने डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट बॉडी में दिया if M is equal to N, जिस नंबर का, जिन दो इंटीजर का हम ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर निकाल रहे हैं, अगर दोनों वैल्यू बराबर है तो यह सी एफ क्या होगा, एम होगा। Otherwise if M greater than N, तो हमने रिटर्न लिखा जीसीडी। देखिए यहाँ पर जीसीडी बॉडी में जीसीडी आ गया ना, फंक्शन का नाम जीसीडी है तो जीसीडी आ गया, यह रिकर्सिव फंक्शन का कोड है। राउंड ब्रैकेट में एम की वैल्यू बराबर है तो फर्स्ट आर्गुमेंट में कम कर दिया M minus N comma N, else return GCD round bracket में M comma N minus M. तो स्टूडेंट यह फंक्शन तब तक चलेगा जब तक कि हमारा जो है कंडीशन फुलफिल होता रहेगा। ओके स्टूडेंट, तो हमने देखिए यहाँ पर दो नंबर इंटर टू इंटीजर्स, हमने टेन फिफ्टी दो नंबर लिया। तो इसको आप जब स्टूडेंट एनालिसिस करेंगे, रन कराएंगे तो इसका आउटपुट क्या आएगा, आंसर आएगा टेन। ओके स्टूडेंट, इसके बाद आते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर नाइन।
Call by reference and call by value. तो जैसा स्टूडेंट आपको बता दें कि जब हम फंक्शन में कॉल, कॉल बाय देखिए वैल्यू में होता क्या है, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा जो फंक्शन होता है स्टूडेंट, एक समय में हम मोर देन वन वैल्यू को रिटर्न मेन को नहीं कर सकते जनरल मेथड से। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ पर हम कॉल बाय वैल्यू के थ्रू हम जो है मेन मेथड में जो वेरिएबल्स हैं उनकी वैल्यू को मेन के आउटसाइड से जो है हम चेंज करना चाहते हैं, स्वैप करना चाहते हैं। तो स्टूडेंट इस प्रोग्राम में आप देखेंगे कि हम जो है यहाँ पर स्वैप नाम का एक मेथड बनाया, जिसमें जो है बिफोर जो है स्वैपिंग जो है ए बी की वैल्यू प्रिंट कराया, उसके बाद फंक्शन को कॉल किया, उसके बाद स्वैपिंग के बाद प्रिंट कराया। तो आप स्टूडेंट कॉल बाय वैल्यू में आप देखेंगे कि हमारा जो आर्गुमेंट है मेन मेथड, देखिए यहाँ पे फंक्शन को डिफाइन किया मेन के बाहर, इसके बाद इसमें देखिए टेम्प नाम का एक वेरिएबल बनाया और ए और बी की वैल्यू को थर्ड वेरिएबल के हेल्प से स्वैप किया, इंटरचेंज किया। तो यहाँ पर स्टूडेंट देखिए इसका आउटपुट क्या आएगा, बिफोर स्वैपिंग क्या आएगा, ए की वैल्यू टेन, बी की वैल्यू ट्वेंटी। आफ्टर स्वैपिंग क्या आएगा, ए की वैल्यू टेन, बी की वैल्यू ट्वेंटी। तो देखिए यहाँ पर स्टूडेंट आउटपुट क्या है, सेम आ रहा है, that is value not swap. इसका अर्थ है कि ए एंड बी की value student call by value से स्वैप नहीं हुआ। तो अब जो है क्यों नहीं स्वैप हुआ, क्योंकि हम जो स्वैपिंग कर रहे हैं, जो डेटा चेंज कर रहे हैं, वो ओरिजिनल डेटा में चेंज नहीं कर रहे हैं, उसकी कॉपी में हम कंप्यूटेशन कर रहे हैं। ओके स्टूडेंट, तो आइए इस प्रॉब्लम को हम रिजॉल्व करते हैं call by reference. Call by reference important है स्टूडेंट्स, यह बार बार पूछा जाता है। In call by reference we passed the address of argument and handle these special argument in function body through pointer variable. Okay student, तो जैसा कि हम जानते हैं स्टूडेंट, हम कॉल बाय रेफरेंस में हम जो फंक्शन हम बनाते हैं उसमें जो आर्गुमेंट स्टूडेंट पास करते हैं उसका एड्रेस पास करते हैं, वैल्यू नहीं पास करते, उसका एड्रेस पास करते हैं और उसके एड्रेस को हम पॉइंटर वेरिएबल में फंक्शन की बॉडी में पॉइंटर के थ्रू हैंडल करते हैं। ओके स्टूडेंट, तो तो देखिए स्टूडेंट यहाँ पर हमने जो है हेडर फाइल लगाया, वाइड मेन लिखा, ए और बी की वैल्यू टेन ट्वेंटी लिया, स्वैप I N T space के बाद एड्रेस ऑपरेटर लगा है कामा, उसके बाद I N T space address operator comma semicolon. Okay student, यह वेरिएबल डिक्लेरेशन, फंक्शन डिक्लेरेशन, इसके बाद बिफोर प्रिंट करा दिया स्वैपिंग से, ए की वैल्यू बी की वैल्यू प्रिंट कराया, स्वैप कराया। अब देखिए स्टूडेंट यहाँ पर एक, आ, लाइन देखिए यहाँ मिस हुआ है। देखिए स्टूडेंट जब हम स्वैप कर रहे हैं यहाँ पर एड्रेस ए एंड बी के पहले एड्रेस ऑपरेटर लगा लेंगे। ओके स्टूडेंट, यहाँ पर, अ, लिखने में मिस, मिसप्रिंट हो गया स्टूडेंट, तो इसको आप क्या करेंगे, अ, आप लिख लीजिएगा। Okay student, swap round bracket में M percent A comma M percent B round bracket close semicolon. Okay student, इसका अर्थ है कि हम फंक्शन को ए का एड्रेस बी का एड्रेस प्रोवाइड कर रहे हैं। ओके, इसके बाद प्रिंट एफ आफ्टर ए की वैल्यू बी की वैल्यू प्रिंट कराया स्टूडेंट, और इसके बाद स्टूडेंट फंक्शन की बॉडी में देखिए इसीलिए पॉइंटर वेरिएबल यूज किया है, I N T asterisk P comma I N T asterisk Q round bracket close. अब इसके बाद बॉडी, फंक्शन की बॉडी है, यहाँ पर इंटीजर टाइप का एक टेम्पोररी वेरिएबल लिया और टेम्पोररी वेरिएबल में पॉइंटर जिसको रिफर कर रहा है उसकी वैल्यू को टेम्प में स्टोर किया, और इसके बाद स्टूडेंट पी जिसको रिफर कर रहा है उसकी वैल्यू को अपडेट किया क्यू की वैल्यू से, उसके बाद क्यू की वैल्यू को अपडेट कर दिया टेम्प की वैल्यू से। तो स्टूडेंट यहाँ पर आप देखेंगे कि before A ten B twenty after A twenty B ten. Okay student, तो यहाँ पर आ, आप इसको स्टूडेंट कर लीजिएगा। तो यह हो गया call by reference, call by value का एग्जाम्पल स्टूडेंट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन का सेकेंड, आ जाते हैं स्टूडेंट यहाँ देखिए प्राइम नंबर क्या हो, सॉरी परफेक्ट नंबर क्या होता है, तो जैसा कि स्टूडेंट हम जानते हैं इसमें शॉर्ट क्वेश्चन है। Perfect number is a positive integer that is equal to sum of all its divisors. कोई नंबर परफेक्ट नंबर तब होता है जब उसका ऑल डिवाइजर्स का सम उसके बराबर होता है, तो उसे हम परफेक्ट नंबर कहते हैं। स्टूडेंट देखिए यहाँ पर वन प्लस जैसे कोई आ, सबसे स्मॉलेस्ट परफेक्ट नंबर सिक्स होता है, इसको आप याद कर लीजिए। तो इसका डिवाइजर्स देखिए वन है, टू है, थ्री है, इसे डिवाइड करेंगे तो भाग चला जाता है, इसलिए और इसका प्लस करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, इसलिए परफेक्ट नंबर है। कुछ और एग्जाम्पल्स है twenty eight four hundred ninety six E T C student, तो यह आपका परफेक्ट नंबर हो गया। इसके बाद आते हैं स्टूडेंट पर प्राइम नंबर, ऋण संख्या क्या होती है, तो जैसा स्टूडेंट आप जानते हैं कि जो संख्याएँ जो है केवल वन और अपने आप से कटती हैं वह प्राइम नंबर होती है, रूट संख्या होती है। स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर स्टूडेंट आप जानते होंगे टू होता है। यहाँ पर देखिए कुछ एग्जाम्पल लिख दे रहा हूँ। ओके स्टूडेंट, इसके बाद आते हैं थर्ड क्वेश्चन नंबर नाइन का third, get C H A R put C H A R. Okay student, तो जैसा कि आप जानते हैं गेट सी एच ए आर क्या है स्टूडेंट, यह कीबोर्ड डिवाइस से at a time single character read करता है और put C H A R at a time जो है किसी वेरिएबल की वैल्यू को आउटपुट डिवाइस स्क्रीन पर डिस्प्ले करता है। ओके स्टूडेंट, और इस तरह से जो है दोनों हमारे जो फंक्शन जो है S T D I O header files में डिफाइन है स्टूडेंट। और get C H, get C H A R जो फंक्शन है इसका एग्जांपल देखिए मैंने दिया हुआ है स्टूडेंट। तो इस वीडियो लेक्चर में स्टूडेंट इतना ही। अगर आपको प्रॉब्लम समझ में आया, कोई क्वेश्चन में कोई डाउट है तो हमें राइट करिए वो student. Thank you, thank you student, जय हिंद।